दोस्तों, आपको पता ही है कि अगर आपको YouTube से पैसे कमाना है तो आपके YouTube channel monetise होना चाहिए। Monetize किस तरीके से करना है, किस तरीके से एड्स आपके YouTube channel पर आएंगे, वीडियोस पर आएंगे और किस तरीके से आपको पैसा मिलेगा, ये सारा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ इस video में। तो video को आप पूरा एंड तक देखना और मैं चलता हूँ कंप्यूटर स्क्रीन पर।
पहले आपको आना होगा यूट्यूब पर और यहाँ पर देखिए आपके चैनल का लोगो आ रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद नीचे लिखा हुआ है यूट्यूब स्टूडियो, इस पर आपको आना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपका चैनल खुल गया है। अब आप देख लीजिए कि आपके जो सब्सक्राइबर हैं वो एक हज़ार हो गए हैं कि नहीं हुए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर लिखा हुआ है मोनेटाइजेशन, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिए ये पेज खुल जाएगा, यहाँ पर नीचे आना है। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों चार स्टेप होने चाहिए, उसके बाद ही आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहला स्टेप है कि आपके एक हज़ार सब्सक्राइबर होने चाहिए, जो कि मेरे पूरे हो चुके हैं, इसलिए यहाँ पर चेक मार्क बना हुआ है। इसके बाद सेकंड स्टेप है कि आपके चैनल पर टोटल मिला के चार हज़ार घंटे होने चाहिए, ठीक है। और मेरे इस चैनल पर अभी है उनचास सौ चौंतीस घंटे, तो जो चार हज़ार घंटे वाला क्राइटेरिया है वो पूरा हो चुका है, इसीलिए यहाँ पर टिक बना हुआ है। इसके बाद आता है टू स्टेप वेरिफिकेशन, मतलब कि आपकी जो आईडी है वो टू स्टेप वेरिफिकेशन होनी चाहिए। और टू स्टेप वेरिफिकेशन का मतलब होता है कि जब आप लॉगिन करोगे तो लॉगिन करने के बाद ओटीपी आपके मोबाइल पे भी जाना चाहिए, ठीक है। तो वो भी आप आसानी से कर सकते हो, यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो आपको मिल जाएंगी। तो ये भी मेरा पूरा है, इसीलिए यहाँ पर चेक बना हुआ है। इसके बाद लास्ट स्टेप है कि आपके चैनल पर कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक नहीं होनी चाहिए। तो मेरे इस चैनल पर एक भी स्ट्राइक नहीं है, यहाँ देखिए लिखा हुआ है zero active community guideline strike, ठीक है। तो ये चारों जो स्टेप हैं वो मेरे पूरे हो चुके हैं, चारों क्राइटेरिया पूरे हो चुके हैं मेरे, इसीलिए यहाँ पर चारों पे चेक है। तो ये भी ये आप चेक कर लेना कि आपके चैनल पर ये चारों चेक हो, ठीक है। इसके बाद अगर चारों चेक है उसके बाद ही आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ अप्लाई करता हूँ, अप्लाई now पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद दोस्तों देखिए आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। सबसे पहला स्टेप है आपका रिव्यू पार्टनर प्रोग्राम टर्म, ठीक है। सेकंड स्टेप है sign up for Google AdSense. Third step है गेट रिव्यूड, ठीक है। तो आपको ये तीनों स्टेप पूरे करने पड़ेंगे। सबसे पहले करते हैं हम step number one, review partner program term. इसके लिए हम स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है स्टार्ट।
इसके बाद देखिए ये यहाँ पर आपकी जो यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम टर्म है, यानी कि जो कंडीशन होती है यूट्यूब के साथ काम करने की, वो कंडीशन सब यहाँ पर लिखी हुई हैं। आपको इन सभी कंडीशनों को पढ़ना होगा, आराम से पढ़ना होगा। पढ़ने के बाद आपको नीचे I accept the YouTube partner program term यहाँ पर क्लिक करना है और इसके बाद एक्सेप्ट टर्म्स पे क्लिक करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है डन, इसका मतलब जो हमारा स्टेप वन था वो पूरा हो चुका है। अब आते हैं हम अपने स्टेप टू पर। यहाँ लिखा हुआ है sign up for Google AdSense. इसका मतलब हमें अपने लिए एक गूगल एडसेंस अकाउंट क्रिएट करना होगा और गूगल एडसेंस अकाउंट में ही आपके पैसे आते हैं, जो यूट्यूब की तरफ से पैसे आते हैं वो गूगल एडसेंस में ही आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। अगर इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर पूछा हुआ है कि क्या आपके पास पहले से ही कोई गूगल एडसेंस अकाउंट है, अगर है तो आप येस करेंगे, yes I have an existing account, ठीक है। अगर आपके पास गूगल एडसेंस अकाउंट नहीं है तो आप यहाँ पर नो पे क्लिक करेंगे और अगर नहीं जानते तो I don't know करेंगे। तो यहाँ पर बेसिकली आपको येस या नो करना होता है, अगर है तो येस करेंगे, अगर नहीं है तो नो करेंगे। तो मेरे पास गूगल एडसेंस अकाउंट नहीं है और मैं अपने लिए नया अकाउंट बना रहा हूँ, तो उसके लिए मैं no I don't have an existing account पर क्लिक करूँगा। इसके बाद यहाँ पर हमें कंटिन्यू करना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर उसी आईडी से लॉगिन करना है जिस आईडी से आपका ये चैनल था, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने ये पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आपके चैनल का नाम लिखा हुआ है और यहाँ पर आपकी वो ईमेल आईडी लिखी है जिस ईमेल आईडी से आपका ये चैनल है। तो पहले आप इन दोनों को अच्छी तरह चेक कर लो, ऐसा ना हो कि आप दूसरी ईमेल आईडी के थ्रू अपना गूगल एडसेंस बना रहे हो तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। तो एक बार इन दोनों को चेक कर लो। इसके बाद यहाँ देखिए लिखा हुआ है यूर वेबसाइट, यहाँ पर आपके चैनल का यूआरएल होगा, जो आपका चैनल है उसका जो यूआरएल है वो यहाँ पर अपने आप लिखा आ जाएगा, ठीक है। नीचे आना है, यहाँ पर लिखा हुआ है get more out of AdSense, यानी कि आप एडसेंस से और क्या चाहते हो, ठीक है। तो बेसिकली आप येस करोगे तो गूगल एडसेंस आपको समय समय पर भेजता रहेगा, जो उसकी कंडीशन होंगी, जो नई अपडेट आएंगी वो आपको भेजता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप येस पर क्लिक कर देना। इसके बाद नीचे आते हैं सेलेक्ट योर कंट्री, तो यहाँ पर आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है। जैसे कि मैं इंडिया से हूँ तो मैं यहाँ कर लूँगा इंडिया। इसके बाद नीचे आते हैं और यहाँ पर आपको रिव्यू करना होगा, जितनी भी टर्म एंड कंडीशन है गूगल एडसेंस की सबको पढ़ना होगा। पढ़ने के बाद नीचे आओगे, इसके बाद आपको यहाँ पर yes I have read and accept the agreement पर क्लिक करना है और नीचे क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है।
इसके बाद दोस्तों आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर लिखा हुआ है कस्टमर इन्फॉर्मेशन, यहाँ पर आपको अपनी इन्फॉर्मेशन डालनी है। सबसे पहले आपको अकाउंट टाइप में सेलेक्ट करना है कि आप जो यूट्यूब चलाते हो वो एज ए इंडिविजुअल चलाते हो या फिर बिजनेस की तरह चलाते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप इंडिविजुअल करेंगे। अगर आप एक बिजनेस की तरह रन करते हो, इसका मतलब आपने कोई कंपनी खोल रखी है, बहुत सारे बंदे रखे हुए हैं जो वीडियोस डालते हैं, वीडियो पर काम करते हैं, तो उस केस में आप यहाँ पर बिजनेस करेंगे और आपके पास जीएसटी का नंबर भी होना चाहिए उस केस में, ठीक है। तो यहाँ पर आप नॉर्मली इंडिविजुअल कर लेना अगर आप बिजनेस नहीं चलाते तो। इसके बाद आपको यहाँ पर नेम एंड एड्रेस डालना होगा, तो यहाँ पर आप अपना नाम डाल दीजिए। यहाँ पर आपको वही नाम डालना पड़ेगा जो नाम आपके पैन कार्ड या आधार कार्ड में लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद एड्रेस में आपको अपने आधार कार्ड वाला एड्रेस ही डालना पड़ेगा। पिन कोड डाल दीजिए, इसके बाद स्टेट, इसके बाद आपको फ़ोन नंबर डालना होगा, वैसे ऑप्शनल है पर डाल भी सकते हो। और इसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने ये पेज आ जाएगा रीडायरेक्ट यूट्यूब, तो यहाँ पर आपको रीडायरेक्ट कर देना है। वैसे इसके बाद देखिए यहाँ पर स्टेप टू में आ गया है इन प्रोग्रेस। इसका मतलब ये है अभी जो हमने गूगल एडसेंस अकाउंट बनाया है वो अभी वेरीफाई नहीं हुआ है। जैसे ही वो अप्रूव हो जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा, यहाँ पर डन लिख के आ जाएगा, ठीक है। तो आज तारीख है चार तारीख, चार जनवरी 2022 है, ठीक है। देखते हैं कितने दिनों में होता है।
इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा डन लिखा आ गया है, यानी कि जो हमारा गूगल एडसेंस है वो सक्सेसफुली ऐड कर दिया गया है, ठीक है। देखिए यहाँ पर स्टेप वन डन था पहले ही और स्टेप टू डन हो गया। आज है बारह तारीख, इसमें एक हफ्ते ज़्यादा लग गया, पर कभी-कभी इतना टाइम अकाउंट पहले से ही है तो उस केस में ये जल्दी भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों तरह काम हमारे हो गए। अब आते हैं हम तीसरे स्टेप पे, स्टेप थ्री पर। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है इन प्रोग्रेस, ठीक है दोस्तों। तो ये ऑटोमेटिक जब आपके स्टेप वन और स्टेप टू दोनों डन हो जाते हैं तो तीसरा स्टेप ऑटोमेटिक डन हो जाता है, ठीक है। अभी प्रोग्रेस में चल रहा है और जब यहाँ पर डन लिख के आ जाएगा तो इसका मतलब जो हमारा चैनल है वो Monetize हो चुका है। और दोस्तों Monetize जब हो जाएगा तो एक चीज़ दिखाता हूँ मैं आपको। अब आप यहाँ पर बैक आ जाइए, यहाँ पर आपका कुछ काम नहीं है, ठीक है। आप वापस डैशबोर्ड में आइए और यहाँ पर दिखाता हूँ आपको। ये देखिए यहाँ पर समरी में अभी व्यूज़ और वॉच टाइम दिखा रहा है। जब आपका चैनल Monetize हो जाएगा तो यहाँ पर वॉच टाइम के नीचे डॉलर्स भी लिखे आएंगे, ठीक है दोस्तों। तो अभी वेट करते हैं, आज बारह तारीख है, कब तक ये अप्रूव होता है। दोस्तों फाइनली हमारा चैनल Monetize हो गया है और आप देख लीजिए मेल आ गई है और आज है बीस तारीख, बीस जनवरी 2022, ठीक है। मतलब कि करीब एक हफ्ता लग गया मेल आने में भी। और जो मेल है वो देख लीजिए यहाँ पर लिखी हुई है यूट्यूब कॉन्ग्रेचुलेशन करके, देखा ना, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा हुआ है you have been approved to join the YouTube partner program. इसका मतलब यह है कि हमें अप्रूवल मिल गया है, अब हमारी वीडियोस पर ऐड आएंगी और उसका पैसा भी हमें मिलेगा। ठीक है, जो पैसा जाएगा वो हमारे गूगल एडसेंस अकाउंट में जाएगा, जो डिटेल आपने दी थी उसी अकाउंट में ही जाएगा। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर नीचे आएंगे, देखिए पूरा लिखा हुआ है सब कुछ। Congratulation your YouTube channel Hansraj info wala has been accepted into the YouTube partner program and is now able to monetize on YouTube। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से दोस्तों आपको अपना चैनल Monetize करना है जब आपके 1000 सब्सक्राइबर पूरे हो जाएं और 4000 घंटे भी पूरे हो जाएं। ठीक है दोस्तों, और मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ, यूट्यूब खोलता हूँ, एक सेकंड रुको। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने अपना YouTube channel का क्रिएटर स्टूडियो खोल लिया है। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि जब आपका चैनल Monetize हो जाएगा तो यहाँ पर देखिए आपका जो रेवेन्यू है, आपको कितने पैसे मतलब जनरेट हो गए आपकी वीडियो से ऐड के थ्रू, तो वो यहाँ पर लिखे आएंगे। ठीक है, पहले यहाँ पर सिर्फ व्यूज़ और वॉच टाइम आ रहा था, अब यहाँ पर हमारा रेवेन्यू भी आ रहा है। देखिए एक डॉलर हो गया है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आप इसको चेक भी कर सकते हो कि आपका ये रेवेन्यू लिखा आ रहा है कि नहीं आ रहा। जब लिखा आ जाएगा तो इसका मतलब आपका चैनल Monetize हो गया है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों इस तरीके से आप कर सकते हो अपना चैनल Monetize। और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इसके अलावा दोस्तों जब ये हंड्रेड डॉलर हो जाएंगे उसके बाद आपको किस तरीके से ये पैसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने हैं उसकी मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जब मेरे हंड्रेड डॉलर हो जाएंगे। ठीक है, फिलहाल इस वीडियो को यहाँ खत्म करता हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.